हेलो स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा reductive elimination. Myself Vishal Thakur, I am faculty at We Schoolers Academy. और जो हम आज आपके लिए टॉपिक लाए हैं वो है ऑर्गेनोमेटेलिक रिएक्शन का पार्ट टू। हम पार्ट वन में ऑक्सीडेटिव एडिशन कर चुके हैं और आज का टॉपिक होगा हमारा रिडक्टिव एलिमिनेशन। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। तो जो टॉपिक है वो है ऑर्गेनोमेटेलिक रिएक्शन। उसमें हम ऑक्सीडेटिव एडिशन कर चुके हैं, रिडक्टिव एलिमिनेशन आज का हमारा टॉपिक रहेगा। इसके बाद आएगा migratory insertion and beta hydride elimination. ये चार पार्ट होते हैं जनरली हमारे जो भी ऑर्गेनोमेटेलिक रिएक्शंस होती हैं। तो चलिए एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। ये एक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है, इसको मैंने हीट दिया तो क्या हुआ, ये एक्स और वाई जो है वो एलिमिनेट कर गया। तो कंडीशन क्या है, रिडक्टिव एलिमिनेशन की कंडीशन क्या है? रिडक्टिव एलिमिनेशन जो होता है वो कंप्लीटली कंप्लीटली अपोजिट होता है ऑक्सीडेटिव एडिशन का। It means इसके रिएक्शन में क्या होगा, रिडक्शन होगा। बहुत बढ़िया। इस रिएक्शन में क्या होगा, कोई जो ग्रुप है वो क्या होंगे, एलिमिनेट होंगे। बहुत बढ़िया। जैसे कि एक्स एंड वाई एलिमिनेट हो गया। बहुत ही बढ़िया। अब ये जो एक्स और वाई एलिमिनेट हुआ है, ये दोनों ही एक दूसरे के सिस होने चाहिए। सिस होने जो है वो बहुत ही ज़रूरी। तो क्या होगा भैया, रिडक्शन होगा किसका, मेटल का, जो भी सेंट्रल मेटल एटम होगा, एक ग्रुप एलिमिनेट होगा और दोनों ग्रुप जो आपके एलिमिनेट हो रहे हैं वो एक दूसरे के सिस होने चाहिए। जैसे कि इस एग्जांपल में देखते हैं, आपका जो C H two C H three है और एच है वो आपका क्या हो रहा है, सी टू एच सिक्स बन के एलिमिनेट हो रहा है। यानी यहाँ पे एक प्रोडक्ट मिलेगा आपको सी टू एच सिक्स। बहुत बढ़िया। यहाँ पे आर एच की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस थ्री और यहाँ पे आर एच की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन, तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में जा रहा है। कितने से जा रहा है, जनरली प्लस टू से जा रहा है। दूसरी बात, इससे अलावा कि ये जो C two S C two C H two C H three और एच हैं, ये एक दूसरे के क्या हैं, सिस हैं। तो ये हमारा क्या था, रिडक्टिव एलिमिनेशन। चलिए आगे बात करते हैं, कुछ और एग्जाम्पल को देखते हैं। इसमें जो है हमारा C S three C S three जो है वो एलिमिनेट हो रहा है। आपको सी टू एस सिक्स इसमें भी मिल रहा है। जो पी डी है वो आपका जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में आ गया है यहाँ पे, और जो इनिशियल ऑक्सीडेशन स्टेट थी वो क्या थी आपकी, प्लस टू थी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम। इसमें क्या है, जो आपका एच टू एलिमिनेट हो रहा है, दोनों ही एक दूसरे के सिस हैं, और जो I R है वो आपका यहाँ पे जो मिलेगा वो आपको एच टू और ये एक रिएक्टेंट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जो I R की ऑक्सीडेशन स्टेट है अगर मैं देखूँ तो वो प्लस थ्री थी, और यहाँ पे जो है वो I R की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ गई, प्लस वन आ चाहिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। कुछ सैलिएंट फीचर यानी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है रिडक्टिव एलिमिनेशन से ले एलिमिनेशन के रिलेटेड। तो चलिए वन बाय वन सभी को डिस्कस कर लेते हैं।
तो पॉइंट नंबर वन क्या कहता है भैया? Since the reductive elimination involve transfer of an electron pair back into the metal from two anionic ligand, the metal therefore should be in high oxidation state. It means that the electron deficient metal facilitate the reductive elimination. चलिए इसको एक, आ, उससे समझते हैं एग्जांपल से। कोई मेटल है, उसके साथ आपके बहुत सारे लिगेंड अटैच्ड हैं, L one, L two, L three, L four, L five and L six. इसमें से जो भी आपके दो ग्रुप निकलेंगे वो क्या होने चाहिए, सिस होने चाहिए। मेटल की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होनी चाहिए आपकी, हाई होनी चाहिए। और जब ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी ज़्यादा होगी तो मेटल कैसा हो जाएगा आपका, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, क्योंकि हायर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या करेगी, फैसिलिटेट करेगी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट को। और ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट किसमें चली जाएगी, अगर मान लो सपोज यहाँ पे क्या है, एक्स है, एक्स पॉजिटिव थी तो यहाँ क्या चली जाएगी, एक्स माइनस टू हो जाएगी मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट। तो जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होना चाहिए जो इस रिडक्टिव एलिमिनेशन को फैसिलिटेट करेगा, और जो मेटल होना चाहिए उसकी हाई ऑक्सीडेशन स्टेट पर प्रेजेंट होना चाहिए। दूसरा, जो हाई ऑक्सीडेशन स्टेट है उसकी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट से कम स्टेबल होनी चाहिए, तभी तो ये इसमें कन्वर्ट होना चाहेगा, तभी तो ये इसमें कन्वर्ट होगा बार बार बार। तो चलिए आगे बढ़ते हैं भैया। अगला पॉइंट नंबर टू क्या है, the ligand which are to be eliminated should be cis to each other. इसके बारे में हम बहुत बार बात कर चुके हैं। The ligand which are trans to each other will not be eliminated. Trans वाले ग्रुप एलिमिनेट नहीं होंगे। इसके अलावा पॉइंट नंबर तीन, अगर आपका कोई pi acceptor ligand, the pi acceptor ligand attach to the metal will enhance the rate of reductive elimination. अगर कोई पाई एक्सेप्टर लिगेंड आपका अटैच्ड है तो वो इस रिडक्टिव एलिमिनेशन के रेट को क्या करेगा, बढ़ा देगा। पॉइंट नंबर चार, low valent product formed after reductive elimination. बहुत ही बढ़िया बात है जी, आपके दो ग्रुप क्या कर गए, निकल गए, तो जो लीगेंड है, नंबर ऑफ लीगेंड क्या हो गए, कम हो गए, तो लो वैलेंट प्रोडक्ट मिल रहा है। ये जो प्रोडक्ट है ये कैसा है, लो वैलेंट है, बहुत बढ़िया। और दूसरी चीज़, ये जो है अगर स्टेबल होगा तभी ये कंपाउंड बार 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 इसमें कन्वर्ट होगा, अदरवाइज कन्वर्जन नहीं होगा या कम होगा। नेक्स्ट is, अगर कोई बल्कि ग्रुप आपका पड़ा हुआ है, the presence of bulky group और steric crowding facilitate the reductive elimination. बहुत ही अच्छी बात है जी। अगर दो ग्रुप में क्या होगा, रिपल्शन ज़्यादा होगा, क्राउडिंग ज़्यादा होगी, अगर मेटल पे क्राउडिंग ज़्यादा होगी तो रिपल्शन ज़्यादा होगा, रिपल्शन ज़्यादा होगा तो लीगेंड एलिमिनेट होना चाहेगा, और जब क्राउडिंग ज़्यादा होगी तो आपका रिडक्टिव एलिमिनेशन क्या होगा, वो फैसिलिटेट हो जाएगा। तो इसीलिए पॉइंट नंबर पाँच कहता है भैया कि जब बल्कि ग्रुप अटैच्ड होंगे तो रिडक्टिव एलिमिनेशन ज़्यादा होगा।
अगर सीपी ग्रुप अटैच्ड है आपका किसी भी लीगेंड के सिस में तो सीपी जनरली आपका एलिमिनेट नहीं होता। तो सीपीएच अगर मान लो आप एच निकाल रहे हो तो सीपीएच आपका नहीं निकलेगा। तो सीपी कैसा रहेगा भाई? Non movable. Next is point number सात, the rate of reductive elimination follows the order. Suppose कोई कार्बन का ग्रुप है और हाइड्रोजन है तो उसका रिडक्टिव एलिमिनेशन ज़्यादा होगा। अगर दो हाइड्रोजन निकल रहे हैं तो उसका उससे कम और सीसी वालों का उससे भी कम होगा। ये आप याद कर लीजिएगा, ये जनरली पूछा जा सकता है। Next is point number eight, reductive elimination में दो मेटल भी निकल सकते हैं, यानी दो मेटल के ग्रुप भी निकल सकते हैं। जैसे कि इस कंपाउंड में देखिए आप, पहले ये दोनों ऐड होंगे, ऑक्सीडेटिव एडिशन होगा, और उसके बाद क्या होगा, ये सी ओ सी ओ फोर और ये सी ओ सी ओ फोर यहाँ से सिस बन के बाहर हो जाएंगे। तो दो मेटल भी आपके क्या हो सकते हैं, एलिमिनेट हो सकते हैं, उसकी संभावना भी यहाँ पे है। Point number nine, in reductive elimination reaction entropy क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। क्यों भाई? आपके जो प्रोडक्ट हैं वो रिएक्टेंट से ज़्यादा है, रिएक्टेंट से ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि एलिमिनेट हो रहा है, तो एक प्रोडक्ट है जो एलिमिनेट होकर निकल रहा है और एक आपका जो बचा हुआ होगा, क्योंकि डिसोशिएशन हो रहा है ना, तो आपकी क्या है, प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा है, और प्रोडक्ट ज़्यादा है it means क्या होगी, एंट्रोपी क्या हो जाएगी आपकी, ज़्यादा हो जाएगी। रिडक्टिव एलिमिनेशन जनरली किस में दिखता है जी, डी एट और डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन में दिख सकता है, और उनमें भी कौन से मेटल होंगे जनरली, डी एट में N I two positive, P D two positive and A U three positive, और डी सिक्स में कौन होंगे, P T four, P D four, I R three and R H three आपके शो करेंगे। क्या शो करेंगे जी, रिडक्टिव एलिमिनेशन शो करेंगे। तो रिडक्टिव एलिमिनेशन में आज के लिए इतना ही। इसी तरह की वीडियो के लिए आप हमें हमारे दूसरे चैनल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि Threads, YouTube, Facebook and website. In channels पे आप फॉलो करिए और आपको वहाँ पे क्वेश्चंस एंड वीडियोस इसी तरह की मिल जाएंगी। Thank you so much.